A practical guide to English translation and composition by KP Thakur course में आपका स्वागत है। इस कोर्स में हम आपको 240 पैसेजेस ट्रांसलेशन एक्सरसाइजेस सॉल्व करवाएंगे। अगर आप सभी एक्सरसाइजेस सॉल्व करना चाहते हैं तो 9051378712 में संपर्क करें। तो आइए करते हैं translate into english passage 21 ऑफ 240। ठीक है, ये पैसेज है मेरे गांव का डाकघर। ठीक है, वीडियो को पॉज करके सबसे पहले खुद से ये पैसेज आप एक कॉपी में सॉल्व कर लीजिए। ठीक है, उसके बाद मैं संग संग अभी आपको आंसर बताते जाऊंगा, आप उस आंसर्स को मिलाते जाइएगा। ठीक है, वीडियो को मैं आपके लिए पूरा एक बार दिखा दे रहा हूँ कि इसमें क्या-क्या आपको करना है। ओके, इतना पोर्शन था। अब आइए स्टार्ट करते हैं और इसको अच्छे से सॉल्व करते हैं। Let's start. Okay, passage 21, मेरे गांव का ढाक डाकघर, माय विलेज पोस्ट ऑफिस। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। मेरे गांव में एक डाकघर है। पहले ये जगह सेट कर लेते हैं। Okay, there is a post office in my village. यह डाकघर बहुत बड़ा नहीं है। Okay, this post office is not very big. डाकघर सुबह के 10 बजे खुलता है। The post office opens at 10 in the morning. यह शाम के 5 बजे बंद होता है। It closes at 5 in the evening.
ओके, आगे आइए। हम लोग पोस्ट कार्ड, अंतर्देशीय पत्र तथा लिफाफे खरीदने डाकघर जाते हैं। We go to the post office to buy post cards, inland letters and envelopes. ठीक है, हम लोग वहाँ मनी ऑर्डर फॉर्म भी प्राप्त करते हैं। We also get money order forms there. हम लोग वहाँ अपने रुपए जमा कर सकते हैं। We can deposit our money there. आगे देखिए, हम लोग अपनी चिट्ठियाँ लगाने डाकघर जाते हैं। We go to the post office to post our letters. कभी-कभी हम अपनी चिट्ठियाँ, पार्सल इत्यादि लाने स्वयं भी वहाँ चले जाते हैं। Sometimes we ourselves go there to take our letters, parcels, etc. डाकघर में प्रायः भीड़ रहती है। The post office is generally crowded. डाकिया डाकघर से चिट्ठियाँ लाता है। The postman brings letters from the post office.
वह मनी ऑर्डर तथा पार्सल भी लाता है। He also brings money orders and parcels. सचमुच में डाकघर हमारे लिए बहुत उपयोगी है। Indeed, the post office is very useful to us. उसके बिना हमारा काम नहीं चल सकता। Without it, we cannot do our work. ठीक है, तो ये जो पैराग्राफ था, ये पैराग्राफ हम आपको पूरा बता दिए। आप अपना आंसर मिलाइए, जहाँ जहाँ गलत है आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए क्या आप गलत बनाए थे और क्या सही होगा। ठीक है, साथ साथ इस पूरे पैराग्राफ में जितना शॉर्ट फॉर्म वाले सेंटेंसेस हैं उनको भी आप नीचे ज़रूर लिखिए। ठीक है, अब नेक्स्ट वीडियो में आप देखोगे पैसेज 22।